इस वीएसपी टिक्नोलाजी इनलो वायो टूब चैनल नौ नूज अगर सब्सक्राइब और लाइकिंग वायो टूब चैनल वीएसपी टिक्नो इंजिनियर चाहते हैं तो आपके प्राइवेट वेबसाइट पर जॉब के लिए रजिस्ट्रेशन कराते हैं इसकी एवज में कुछ वेबसाइट आपसे पैसा लेती हैं लेकिन फिर भी आपको अच्छी नौकरी नहीं मिल पाती है लेकिन अब केंद्र सरकार ने एक ऐसी वेबसाइट बनाई है जहां आप रजिस्ट्रेशन कराने के बाद अच्छी नौकरी हासिल कर सकते हैं इसकी एक बड़ी वजह यह भी है कि इस वेबसाइट पर इंप्लॉयर भी रजिस्टर्ड हैं और अपनी रिक्वाइरमेंट इस पोर्टल पर अप्लोड करते रहते हैं जिसे देखकर आप अपनी पसंद की नौकरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों सरकार ने इस वेबसाइट का नाम NCS यानी National Career Service रखा है आज हम आपको बताएंगे कि इस वेबसाइट से आप कैसे जुर सकते हैं और इसमें रजिस्ट्रेशन कराने से आपको क्या फाइदा होगा सरकार द्वारा जारी बयान में कहा गया है कि अब तक इस पोर्टल से लगभग 7 लाख बेरोजगारों को जॉब उपलब्ध कराए जा चुके हैं आईए अब फोड़ा जान लेते हैं NCS है क्या NCS Ministry of Labor and Employment द्वारा तैयार किया गया यह National Job Portal एक ऐसा प्लैटफॉर्म है पैलिसमेंट एजिंसी और गर्वनमेंट डिपार्टमेंट भी यहां अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं यहां रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए शर्ते क्या है थोड़ा वो भी जान लेते हैं इस website पर हर व्यक्ति अपना registration करा सकता है बस उसकी उम्र 14 साल से अधिक होनी चाहिए registration कराने वाले व्यक्ति का पड़ा लिखा होने की अनिवार्यता नहीं है अनपड भी यहां अपना registration करा सकते हैं और दोस्तों इस website पर registration कराने के लिए आपके पास unique ID होना जरूरी है इनमें आधार number pain number driving license water card आदी शामिल है इनमें से कोई भी ID होने पर आप यहां आसानी से registration करा सकते हैं आईए अब जानते हैं सरकार की इस website पर आप अपना registration कैसे करवा सकते हैं इसके लिए आप अपने web browser में www.ncs.gov.in खोलें दोस्तों इस website का link मैं आपको अपने वीडियो के description में भी दे दूंगी और आप इस website को अपने phone या computer के mozilla firefox browser में ही खोलें तो ये खुलेगी बाकी browser में ये website खुल नहीं रही है दोस्तों पता नहीं सभी सरकारी website में क्या problem होती है ये Google Chrome या अन्य ब्राउजर में नहीं खुलती है ये सिर्फ mozilla firefox ब्राउजर में ही खुलती है मैंने पहले एक वीडियो में Digital India की एक website पर वीडियो बनाया था उसमें मैं ये बताना भूल गई थी के आप इस website को mozilla firefox ब्राउजर में खुले तो उस वीडियो के नीचे ज़्यादा तर ये ही comment आए के ये video fake है ये website खुल नहीं रही है और कुछ लोगों ने बोला के ये website सरकारी नहीं है तो दोस्तों मैं आप सबको बताना चाहूंगी कि जिस किसी भी website के पीछे gov.in या gov.com लिखा हो वो website हमेशा सरकारी ही होती है gov का मतलब government होता है और कोई भी आम आदमी अपनी website के पीछे gov.com या gov.in नहीं लगा सकता है इसलिए जिस किसी भी website के पीछे gov.com लिखा हो वो कभी fake नहीं हो सकती आप ये बात अपने ध्यान में हमेशा रखे आईए अब registration process जान लेते हैं आप मेरे दिये link पर click करेंगे तो आपके सामने ये page खुलेगा आप यहां click करें फिर आपके सामने ये option आएंगे ये पूछ रहा है आप यहां किसलिए registration करवा रहे हैं तो आप job पाने के लिए register कर रहे हैं इसलिए आप पहले number वाले option jobsika को select कर ले इसके बाद आपके सामने ये form खुल कर आएगा आपको यहां अपनी detail feed करनी होगी इसके बाद आपके phone number पर एक one time password यानी OTP आएगा जो डालकर submit करते ही आपका registration हो जाएगा एक बार आप registered हो जाएंगे तो आपके सामने search का option आएगा आप अपनी योगिता के अनुसार इस website पर upload vacancy देख पाएंगे इस website में listed job में ही apply का option होगा जहां आप click करके online आवेदन करके अच्छी job पा सकते हैं बाकी आपका कोई सवाल हो तो मुझे नीचे comment में पूछ सकते हैं